नमस्कार, मैं राजन विश्वकर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं NR24 में। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से malti chauhan और vishnuraj की स्टोरी बताने वाला हूं, जो आप लोग भी सुनकर हैरान हो जाएंगे। और यह स्टोरी जो आप लोगों को बता रहा हूं, यह स्टोरी आप लोगों ने कभी भी किसी भी वीडियो के माध्यम से नहीं सुना और ना ही देखा होगा। तो अगर आप लोगों को malti chauhan और vishnuraj की पूरी स्टोरी जानना है तो इस वीडियो को पूरा देखें, तभी समझ पाएंगे कि malti chauhan के साथ क्या किया गया और किस कारण से malti chauhan ने अपने जीवन को खो दिया। तो चलिए शुरू करते हैं। उत्तर प्रदेश के जिला संत कबीर नगर थाना खलीलाबाद ग्राम उमरिया कला की रहने वाली एक लड़की का नाम होता है malti chauhan। जी हाँ, malti chauhan का आज से लगभग तीन साल पहले एक लड़के के साथ शादी होती है और उस लड़के का नाम होता है vishnuraj। vishnuraj और malti chauhan शादी होने के बाद एक साथ रहना शुरू करते हैं और अपने जीवन को बिता रहे होते हैं। जैसे कि एक नॉर्मल आदमी अपनी ज़िंदगी को जीता है, उसी तरीके से malti chauhan और vishnuraj भी अपने ज़िंदगी को बिता रहे होते हैं। और अगर घर की बात करें तो एक मिट्टी का कच्चा घर था। कभी घर का काम करते थे तो कभी खेत में जाकर अपने खेत का काम करते थे। माना जाए तो एक नॉर्मल ज़िंदगी जीते हैं एक नॉर्मल तरीके से। लेकिन एक दिन ऐसा दौर आता है कि malti chauhan के दिमाग में एक आइडिया आ जाता है और वो आइडिया ये होता है कि वीडियो बनाने का। malti chauhan ने सोचती हैं क्यों ना हम भी वीडियो बनाया करें, जिस तरीके से लोग वीडियो बनाते हैं और उनके वीडियो को लोग पसंद करते हैं, उसी तरीके से हम भी वीडियो बनाया करें। हो सकता है हमारे भी वीडियो को लोग पसंद करना शुरू कर दें। यही सोचकर malti chauhan अपने पति vishnuraj से यही बात बताते हुए कहती हैं कि चलो हम लोग भी वीडियो बनाया करें, हम लोग भी वीडियो बनाएंगे तो हो सकता है हम लोगों का वीडियो भी वायरल होना शुरू हो जाएगा, तो वहाँ से कुछ पैसा आना शुरू हो जाएगा। जब पैसा आना शुरू हो जाएगा तो हम लोग भी अपने ज़िंदगी को अच्छे तरीके से जिएंगे। तो उन लोगों ने मिलकर तीन जनवरी दो हज़ार इक्कीस को एक चैनल क्रिएट करते हैं, जिस चैनल का नाम होता है vishnuraj fun। vishnuraj fun नाम का चैनल बनाने के बाद उस चैनल पर malti chauhan और vishnuraj दोनों ने मिलकर काम करना शुरू कर देते हैं और देखते ही देखते उन लोगों का वीडियो इतना तेज़ी से वायरल होना शुरू होता है, जैसे कि किसी बड़े स्टार की व्यूवरशिप बढ़ते हैं, उसी तरीके से इस चैनल का भी व्यूवरशिप और सब्सक्राइबर बढ़ रहे होते हैं। और उसके बाद उसी यूट्यूब चैनल से अच्छा खासा पैसा आना शुरू हो जाता है। और जब पैसा आने लगता है तो पहले नंबर वो लोग एक अच्छा सा घर बनवाते हैं और घर बनवाने के बाद एक बुलेट बाइक खरीदते हैं और एक फोर व्हीलर कार खरीदते हैं। और उसके बाद वो लोग एक अच्छी लाइफ जी रहे होते हैं। लेकिन एक दिन उनकी गाड़ी ख़राब हो जाती है और वह गाड़ी लेकर के जाते हैं गैरेज में। और गैरेज में जैसे ही गाड़ी लेकर के जाते हैं तो वहाँ पर एक लड़का मिलता है और vishnuraj को देखते ही बोलता है कि मैं आपका वीडियो देखता हूँ, आपका वीडियो बहुत पसंद है मुझे और आप बहुत अच्छा वीडियो बनाते हैं। यह बात सुनकर vishnuraj खुश हो जाते हैं और वह लड़का से कहते हैं कि क्यों ना तुम भी एक यूट्यूब चैनल बना लो।
तो लड़का कहता है ठीक है, मेरा भी एक यूट्यूब चैनल बना दीजिए, लेकिन मुझे वीडियो बनाना अभी नहीं आता है, वह कैसे सीखेंगे, क्यों ना तुम ही सिखा दो। तो विष्णु राज बोलते हैं ठीक है, मुझे भी एक कैमरामैन की ज़रूरत थी, अगर तुम मेरे साथ आ जाते हो तो चलो मेरे साथ ही रहो। लड़का बोलता है ठीक है, मैं आपके साथ रहूँगा और आपके साथ ही रह करके वीडियो बनाना सीखूंगा। और उसके बाद वह लड़का विष्णु राज के साथ रहना शुरू कर देता है। कभी उनके घर पे रहता है तो कभी अपने घर पे रहता है, यानी एक फैमिली मेंबर बन चुका होता है। वह लड़का का नाम होता है अर्जुन वर्मा। अर्जुन वर्मा कभी मालती के वीडियो बनाने में हेल्प करता था तो कभी विष्णुराज का वीडियो बनाने में हेल्प करता था। और उसके बाद जब रक्षाबंधन आता है तो वह लड़का malti chauhan के आगे अपना हाथ कर देता है कि चलो तुम अपना भाई समझकर हमारे हाथ में राखी बांध दो। और malti chauhan भी उसको अपना भाई समझकर उसके हाथ में राखी बांध दिया करती थी। और जब वह लड़का उस फैमिली से एकदम क्लोज हो गया तो धीरे धीरे शक होना शुरू हो गया विष्णु राज को। उस लड़के पर शक करना चालू कर दिया। उसी को लेकर malti chauhan को मारता था, पीटता था। उसके बाद malti chauhan गुस्सा होकर अपने घर उमरिया चली आई। लेकिन उमरिया कला आने से पहले malti chauhan को एक लड़का पैदा होता है और जब लड़का पैदा हो रहा होता है तो अपने घर से लेकर हॉस्पिटल तक का वीडियो बनाता है विष्णु राज। हर एक वो चीज़ दिखाता है जो malti chauhan के साथ बीत रहा होता है। उसके बाद बच्चा पैदा हो जाता है हॉस्पिटल में और उस बच्चे का नाम रखती हैं युवराज चौहान। और malti chauhan hospital से ही अपने पापा के घर उमरिया कला चली जाती हैं। जब उमरिया कला चली जाते हैं तो विष्णु राज को वीडियो बनाने में प्रॉब्लम होने लगता है और वीडियो बनाए तो बनाए का, क्योंकि कंटेंट ज़्यादातर malti chauhan ने दिया करती थी। और जब malti chauhan ही अपने पापा के घर चली गई तो विष्णु राज का वीडियो भी बनाना बंद होना शुरू हो गया। इसी वजह से विष्णु राज वहां जाकर के बोलता है कि malti chauhan को आने दो मेरे घर, लेकिन उनके पिता बोलते हैं कि अभी नहीं, अभी मालती किस हालत में है, अभी उनको घर ना ले जाइए। वहाँ जोर ज़बरदस्ती कोशिश करके वहाँ से अपने घर ले आता है और अपने घर ले आने के बाद जितना वीडियो नहीं बनाता है उतना मालती पर शक करता है अर्जुन वर्मा को लेकर, और मालती को मारता भी था, पीटता भी था। उसके बाद malti chauhan के पिता दीपचंद चौहान गुस्सा होकर अपने नज़दीकी पुलिस स्टेशन में जाकर केस कर दिए हैं विष्णुराज चौहान के ऊपर। तो पुलिस द्वारा एक सौ इक्यावन के तहत शांति भंग का धारा लगाकर उन्हें छोड़ देते हैं और उसके बाद malti chauhan को उनके पिता अपने घर ले आते हैं। फिर malti chauhan और विष्णुराज के बीच सुलह समझौता कराकर malti chauhan को विष्णुराज के घर पर छोड़ देते हैं, लेकिन विष्णुराज का शक खत्म नहीं होता है। वह अर्जुन वर्मा पर शक बराबर करता रहता है, साथ ही मारता भी रहा, पीटता भी रहा। उसके बाद फिर malti chauhan अपने घर वापस चली जाती हैं, लेकिन विष्णुराज ने अपने पत्नी के साथ एक ऐसा गेम खेलते हैं जो कि आप भी सुनकर हैरान रह जाएंगे कि एक पति अपने पत्नी के साथ इतना बड़ा गेम कैसे खेल सकता है। तो चलिए गेम की तरफ आपको ले चलते हैं। आठ नवंबर दो हज़ार तेईस को विष्णुराज अपने फोर व्हीलर से malti chauhan के घर पर जाता है और malti chauhan को अपने फोर व्हीलर में बैठा करके अर्जुन वर्मा के घर की तरफ फोर व्हीलर को ले जाता है और उसके बाद रास्ते में फोर व्हीलर को रोकता है और कहता है कि अर्जुन वर्मा के पास फ़ोन कर। तो malti chauhan फ़ोन नहीं करती हैं, लेकिन उनको ज़बरदस्ती फोर्स करके अर्जुन वर्मा के पास फ़ोन कराता है और अर्जुन वर्मा से बोलता है कि तुम malti chauhan से शादी करोगे।
तो अर्जुन वर्मा बोलता है कि नहीं, मैं malti chauhan से शादी नहीं करूंगा। और ऐसा आप क्या बोल रहे हैं, मैं तो मालती को अपनी बहन समझता हूं। लेकिन वह फिर ज़बरदस्ती करके उन्हें अपने पास बुलाता है और फोर व्हीलर में बैठा करके उन्हें ज़बरदस्ती शादी करने पर मजबूर कर देता है malti chauhan और अर्जुन वर्मा को। तो वो लोग भी शादी करने के लिए भी तैयार हो जाते हैं और उन्हें लेकर जाता है रात तकरीबन 11 से 12 बजे के करीब में एक मंदिर के पास, और उस मंदिर में उन दोनों का शादी करवाता है 9 नवंबर 2023 को। और vishnuraj अपने पत्नी malti chauhan को अर्जुन वर्मा के हवाले कर देता है और यह शादी सिर्फ 3 से 4 लोगों के बीच में हुई थी। malti chauhan और अर्जुन वर्मा और vishnuraj और एक कैमरा मैन भी रहता है। और शादी करवाते समय vishnuraj ने वीडियो भी बनाता है और जिस तरीके से बोलता है बोलने के लिए उसी तरीके से अर्जुन वर्मा और malti chauhan उस वीडियो में बोलती भी हैं और वह वीडियो शूट करके अपने चैनल vishnurajfun पर अपलोड करता है ताकि उन्हें कोई प्रॉब्लम ना हो सके। इस तरीके का वीडियो में बोलता है कि आप लोग चाहे जा करो, अब हमसे कोई रिश्ता नहीं है। शादी करने के बाद vishnuraj फोर व्हीलर से ले जाता है, एक मार्केट में होटल दिलाता है और उस होटल में उन दोनों को ठहराता है और वहां से फिर वो निकल कर अपने घर चला जाता है। और वह शादी हो रहा वीडियो को सोशल मीडिया पर अपलोड करता है और जैसे ही सोशल मीडिया पर अपलोड करता है उसके बाद सभी मीडिया कर्मी एकदम परेशान हो जाते हैं कि malti chauhan ने यह सब क्या कर लिया। मीडिया वालों ने कभी malti chauhan से जाकर सवाल पूछते थे तो कभी vishnuraj से जाकर के सवाल पूछते थे। इस तरीके का उन दोनों के बीच चल रहा था। लेकिन 1 से 2 दिन के अंदर अर्जुन वर्मा ने malti chauhan का साथ छोड़कर कहीं और चला जाता है। फिर वह शादी को लेकर मैटर कोर्ट में जाता है और फैसला निकल कर आता है कि malti chauhan अपने पति vishnuraj के घर पर ही रहेंगी, ना कि किसी दूसरे के साथ। इतना सब कुछ होने तक malti chauhan अपने बच्चा युवराज को अपने साथ ही लेकर रहती रही। और जब कोर्ट से मैटर आता है तो vishnuraj एक वीडियो के माध्यम से कहता है कि अगर malti chauhan को मेरे साथ रहना है तो ना कि किसी मीडिया वालों से मिलना है और ना ही मेरे बिना परमिशन के कोई काम करना है। फिर लास्ट टाइम malti chauhan भी अपने चैनल maltichauhanfun पर वीडियो अपलोड करती हैं और बताती हुई कहती हैं कि मैं जा रही हूं अपने पति vishnuraj के घर, चाहे वो मुझे मारे या काटे, मैं रहूंगी तो vishnuraj के घर पर ही रहूंगी, ना कि किसी दूसरे के घर रहूंगी, क्योंकि उस घर में भी मेरा पैसा लगा है, इसके वजह से मैं रहूंगी तो वहीं पर रहूंगी। फिर वहां से 22 नवंबर 2023 को malti chauhan के पिता दीपचंद चौहान ने जा कर के उनके ससुराल छोड़ आते हैं और malti chauhan का बच्चा युवराज चौहान 23 नवंबर 2023 को अपने दादी के पास ही रहता है। वह तकरीबन सुबह 4 बजे के करीब में रोने लगता है तो उनकी दादी malti chauhan को बुलाती हैं, आवाज़ लगाती हैं, लेकिन malti chauhan नहीं बोलती हैं क्योंकि अब वो इस दुनिया से जा चुकी होती हैं। तब उन्होंने वहां से उठकर खिड़की के पास जाती हैं और वहां से देखती हैं तो malti chauhan sari में लटकी हुई मिलती हैं। उसके बाद वहां पर सभी लोगों को पता चलता है और फिर नज़दीकी पुलिस स्टेशन पर फ़ोन करते हैं। वहां से थाना महुली के एचएसओ साथ ही सीओ ब्रजेश सिंह और एएसपी संतोष कुमार सिंह भारी पुलिस वालों के साथ वहां पर पहुंच जाते हैं। साथ ही मीडिया वालों को भी पता चलता है तो सभी मीडिया वालों ने वहां पर पहुंच जाते हैं। काफ़ी भीड़ इकट्ठा हो जाती है और उसके बाद सोशल मीडिया पर जो सनसनी मचती है वह अपने आप में बहुत बड़ा मामला बन जाता है। और कई लोगों का कहना है कि malti chauhan के पति ने किसी दूसरे लड़की के चक्कर में malti chauhan के साथ ऐसा किया है, लेकिन यह जांच का विषय है, जांच अभी जारी है। अब देखिए जांच में क्या आता है कि क्या malti chauhan का हत्या vishnuraj ने ही किया है या किसी दूसरे ने किया है या malti chauhan खुद से अपना खुदकुशी कर ली है। साथ ही इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्या लगा इस वीडियो में ज़रूर comment करके हमें बताएं और इस तरीके का अपडेट पाने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाएं।